Myself Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम रासायनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधि के अंतर्गत कार्बनिक अभिक्रियाओं के प्रकार अर्थात टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शंस के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसे कि हम जानते हैं कि कार्बनिक रसायन विज्ञान में किसी अभिक्रिया के संपन्न होने में या क्रियाकारक से उत्पाद बनने में चार प्रकार के परिवर्तन हो सकते हैं। अतः इसी आधार पर कार्बनिक अभिक्रियाएं चार प्रकार की होती है। फर्स्ट है योगात्मक अभिक्रियाएं या एडिशन रिएक्शन। जब क्रियाकारक अणु में से किसी परमाणु का ना तो निष्कासन हो और ना ही कोई परमाणु उसके अंदर साथ जुड़ जाए, अर्थात उस परमाणु का उसमें योग हो जाए या एडिशन हो जाए, इस प्रकार की अभिक्रियाओं को हम योगात्मक अभिक्रियाएं या एडिशन रिएक्शन कहते हैं। सेकंड है विलोपन अभिक्रिया। विलोपन अभिक्रियाएं क्या होती हैं? जब क्रियाकारक अणु में से किसी परमाणु या समूह का निष्कासन तो हो लेकिन उसके स्थान पर जुड़े कुछ नहीं, अर्थात विलोपन या एलिमिनेशन हो। अतः इस प्रकार की अभिक्रियाओं को हम विलोपन या एलिमिनेशन रिएक्शन कहते हैं। थर्ड है प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं या सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इस प्रकार की अभिक्रियाओं में जब क्रियाकारक अणु से एक परमाणु अथवा मूलक निकले और उसके स्थान पर दूसरा परमाणु या मूलक जुड़ जाए, अर्थात प्रतिस्थापन या सब्स्टिट्यूशन संपन्न हो। अतः इस प्रकार की अभिक्रियाओं को हम सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। फोर्थ है पुनर्विन्यास अभिक्रियाएं या रीअरेंजमेंट रिएक्शन। इस प्रकार की अभिक्रियाओं में क्रियाकारक अणु से ना ही तो कोई परमाणु या समूह निकलता है, ना ही कोई परमाणु या समूह उसमें जुड़ता है, वरन उसके स्थान पर अणु के परमाणु या समूह अपनी स्थिति बदलकर नए उत्पाद अणु में परिवर्तित हो, अर्थात अणु में पुनर्विन्यास या रीअरेंजमेंट हो। तो इस प्रकार की अभिक्रियाओं को हम पुनर्विन्यास या रीअरेंजमेंट अभिक्रियाएं कहते हैं। फर्स्ट है योगात्मक एवं एडिशन रिएक्शन। ये अभिक्रियाएं असंतृप्त यौगिकों का अभिलक्षणात्मक गुण है। इन अभिक्रियाओं के अंदर एक पाई बंध टूटता है और दो नई सिग्मा बंधों का निर्माण होता है। इस प्रकार एक असंतृप्त क्रियाकारक अणु से एक संतृप्त उत्पाद अणु बनता है। योगात्मक अभिक्रियाएं तीन प्रकार से संपन्न होती है। सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक या Electrophilic Addition Reaction के बारे में अध्ययन करेंगे। ये अभिक्रियाएं एल्कीन और एल्काइन युक्त यौगिकों की अभिलक्षणात्मक अभिक्रियाएँ हैं। इसके अंतर्गत हम दो प्रकार की अभिक्रियाओं को का अध्ययन करेंगे, हैलोजन व हाइड्रोजन हैलाइडों की योगात्मक अभिक्रियाएँ। उसमें सबसे पहले हम हैलोजन का योग एल्कीन या एल्काइन पे किस प्रकार से होता है उसको हम देखेंगे। एल्कीनें हैलोजन के साथ क्रिया करके डाई हैलोजन व्युत्पन्न बनाती हैं। जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं कि एल्कीन H2 के साथ क्रिया करके डाईहेलो व्युत्पन्न बना रही है। यदि यही अभिक्रिया एल्काइनों के साथ हो तो अभिक्रियाएँ दो पदों में संपन्न होती है। इस कारण से एल्काइन से टेट्राहेलो व्युत्पन्न का निर्माण होता है। मैकेनिज्म या क्रियाविधि। सर्वप्रथम असंतृप्त हाइड्रोकार्बन अणु के पाई इलेक्ट्रॉन की तरफ हैलोजन अणु आकर्षित होता है और इस आकर्षण बल से एक पाई संकुल का निर्माण होता है, जिससे हैलोजन अणु में ध्रुवणता आ जाती है। एक हैलोजन परमाणु पर आंशिक रूप से धनावेश आ जाता है तो दूसरे परमाणु पर आंशिक रूप से ऋणावेश आ जाता है। ध्रुवित हैलोजन अणु से एक हैलाइड आयन निकल जाता है और एक चक्रीय सिग्मा संकुल का निर्माण होता है। इस सिग्मा संकुल के एक कार्बन परमाणु के साथ हैलाइड आयन जुड़ता है और एक ट्रांस योगात्पाद का निर्माण होता है। एथिलीन व ब्रोमीन के साथ अभिक्रिया को हम यहाँ निम्न प्रकार से दर्शा सकते हैं। सेकंड है हाइड्रोजन हैलाइड का योग। जब एल्कीनों को हाइड्रोजन हैलाइड के अर्थात हाइड्रोजन क्लोराइड, हाइड्रोजन ब्रोमाइड या आयोडाइड के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है तो एल्किल हैलाइड बनते हैं। इसकी क्रियाविधि निम्न प्रकार से संपन्न होती है कि एल्कीन जब एच एक्स से क्रिया करती है तो कार्बोकैटायन बनती है और कार्बोकैटायन तीव्रता से सेकंड स्टेप में एल्किल हैलाइड का निर्माण कर लेता है। हम जानते हैं कि यदि एल्कीन सममित है तब तो कार्बन कार्बन द्विबंध के किसी भी तरफ हाइड्रोजन परमाणु जुड़े और किसी भी तरफ हैलोजन परमाणु जुड़े, उत्पाद एक ही बनेगा। जैसा कि हमने एथीन व टू ब्यूटीन पर यदि हम एच I का योग करवाएँ तो क्रमशः एथिल आयोडाइड या टू आयोडोब्यूटेन बनेंगे। लेकिन यदि असमित एल्कीन पर हाइड्रोजन हैलाइड का योग करवाया जाए तो दो प्रकार के उत्पाद बनने की संभावना हो जाती है। इसी कारण से असमित एल्कीनों में हाइड्रोजन परमाणु कौन से कार्बन परमाणु से जुड़े, इस संबंध में मार्कोनिकॉफ ने एक नियम दिया था। इस नियम के अनुसार जब हाइड्रोजन हैलाइड का किसी असमित एल्कीन पर योग होता है तो उसका ऋण विद्युतीय भाग उस कार्बन परमाणु के साथ जुड़ता है जिस पर जुड़े हुए हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कम हो। जैसे कि हम इन निम्न उदाहरणों से इसको समझ सकते हैं। वन ब्यूटीन, यहाँ पर एच आई का यदि क्रिया जाए तो टू आइडो ब्यूटेन बनता है। इसी प्रकार एसिटिलीन से क्रिया करवाई जाए एच बी आर की तो सर्वप्रथम वाइनिल ब्रोमाइड बनेगा, फिर दोबारा से एच बी आर की क्रिया वाइनिल ब्रोमाइड के साथ करवाई जाए तो एथिलीडीन ब्रोमाइड बनता है, जिसको हम निम्न क्रियाविधि के द्वारा समझ सकते हैं। प्रोपीन, ये नंबर वन, ये नंबर टू कार्बन, ये नंबर थ्री कार्बन। प्रोपीन में सी वन कार्बन पे दो हाइड्रोजन परमाणु जुड़े हैं, जबकि सी टू पर केवल एक हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा हुआ है। यदि अब इसकी क्रिया एच बी आर के साथ करवाई जाए तो हाइड्रोजन परमाणु सी वन कार्बन पर जुड़ेगा और एक द्वितीय कार्बोकैटायन बनाएगा जो कि स्थायी होता है, और ब्रोमीन अणु अधिक ऋण विद्युतीय है जो कि आसानी से द्वितीय कार्बोकैटायन से जुड़ जाएगा और टू ब्रोमोप्रोपेन का निर्माण करता है। Thank you.